जो सेयोगी हैं और आप जितने भी साथी हैं लग जानता तो नहीं हूँ गोतन जी हैं और सब को जानने के लिए यहां मैं भी आया हूँ इसी तरह से जैसे आप सर्विस के अंदर से जोब अपनी जो भी आपका डेली रूटीन है जोब को छोड़के काम छोड़के स्पेशल काम निकाल के आए हैं और एक दूसरे को जानने की कोशिश भी कर रहे हैं हम मेरा ज्यादा समय ना लेते हुए जो 26 दिसंबर को राम लीला मैदान में रेली का जो आयोजन होने जा रहा है उसी पे मैं अपने दो सब्द रखूंगा क्योंकि यह रेली चार दिसंबर को होनी सबसे बड़ी बात तो यह है एक तो अमारे जितने भी स्टेस्सी भाई अपना समय समाज के लिए निकाल नहीं पाते हैं और जो निकाल भी पाएंगे जो राम लीला मैदान तक आएंगे कम से कम हम ऐसा समय तो चुने जिसमें पूरे देश के MPs परदान मंत्री जी सब कुछ पार्लेमेंट दिली में अवेलेबल हो और हमारी जो आवाज है वो आवाज पार्लेमेंट तक जाए तो इसी लिए 26 दिसंबर का रखा गया था रखा गया है और इसमें सबसे बड़ा प्राइबेट सेक्टर रिजरवेशन इन प्र्मोशन कॉंट्रेक्ट मिनसी मेरा कि सरकारıs कोई भी किसी का उल्busy सायद नहीं है अगर समाजागरुखे मैंने यह देखा कि 24 साल का लड़का यह कहूंगा हार्दिक पटेल उसको समाज ने ताकत दिया ना छोटा समझा ना बड़ा समझा जो पटेल समाज पूरा ही अपने आप में हीरे जवारात का बिजनिस करता है उनको तरासने की फैक्टरी है जो आदमी रामलिला मैदान जैसे ग्राउंड भी जो भी ग्राउंड है तथा कति ग्राउंड उनमें मर्सडीज बी एफ डेवली और बिल्कूल मलब एसी कोच में आ रहे हैं तो कहीं ने कि समाज की वह समाज की जरूमें थे तभी तो आ रहे ना लेकिन हम पूरा स्टी स्थी वाई जितना भी है हम जान पू पहे अद्हकर लेकिन जो अधमी सोने का बहाना करता है उसको जगाना थोड़ा URL होता है लेकिन जगाएंगे हम सब मिलके जो अमारे सीनियर से से इन से हम γाईडवाइन्स लेंगे और जो हम यूत हैं वो हम उस मिशन को आगे पहुचाएंगे और हम साल से कहेंगे कि हम SCST केटेगरी से बिलोंग करते हैं। मैं एरपोर्ट ओर्ली ओपल इंडिया में मैंनेजर हूँ ATS Air Traffic Services, ओल इडिया प्रेजिडेंट हूँ 132 एरपोर्ट का, राजियु गान्दी वावन है इदर लोदी रोड के पास सब्दाजंग एरपोर्ट पे, वहां मैं सर्विस करता हूँ, मैंने सबसे पहले, जैसे मैंने समझा जैसे मैं अम्पेट कराईज हुआ, तो सबसे पहले मैंने सोचा है कि मैं जनर्नल यूनियन को छोड़के, जो भी मेरे पास बाबा साइब के देवे परतीबा है, उसको मैं अपने भाईयों के लिए, अपने समाज के लिए लगाँ ना, दूसरी जगह तो वह मैं मजबूर हुआ, चाहरी नहीं कर पाएंगे, तो हम अपने टेलेंट को यहीं उज़ करेंगे, और शान से कहते हैं कि हम ऐसे इसजी कटेगरी से बिलोंग करते हैं, हम क्यों कहें, हम क्यों ऐसा सोचते हैं कि जो दूसरी जनर्नल यूनियन होता है, श्यूशन होता है, वही दोनों आथों से बाठ सकता है, बाबा साइब ये पूरे देश को, पूरे संसार को सब कुछ बाटा है, ग्यान बाटा है और जीने की कला सिखाई है और हम भी उसी के अनुयाई हैं, हम भी भी उसी के वनसद हैं, हम वैसा अच्छा कर सकते हैं, ये हमारे पास पूरी तरह से इस तरह की opportunity है, और मैं तो ये चाहता हूँ कि मै सब्सक्राइब का भी होग है, अगर अपने पास कोई minority, OPC, journal भी आता है, तो हम उसको दे के ही बेजते हैं, ताकि उसकी समझ में ये आए, ये लोग लेने वाले नहीं हुआ करते हैं, ये देने की भी काबलेत रखते हैं, तो मेरा आप सब से ये अनुरोद है, कि reservation in private sector, reservation, मै मैंने कहा, मैं अभी एक दिन में बैठा तो मैंने कहा कि reservation in private sector का मेरा ही भला होगा, reservation in private sector का, अरे SC, ST, OPC, journal, आरक्षित, जितने हैं, सब का फाइदा होना है, मेरा airport, दिल्ली airport, पाला में airport private होगा, GMR को चला गया, GVK को मुंबई चला गया, कोचिन चला गया, त्रिवेंदर चला गया, कहां जाएगा समाज, कहां जाएगा, जो reservation in private sector, मैं अपने लोगों को कहता हूँ, कि जब मैं अपना banner लगाता हूँ, मैं अपना sticker लगाता हूँ, तो एक बंदी ये कहते हैं, कि मैं थोड़ा समय ले लूँ, भाई, private sector में तो छोड़ दो, देवी सिंग जी, एक कास्ट का कह रहा हूँ, तो मैंने कहा कि भाई छोड़ देंगी, आपको क्या फाइदा होगा, बता दो, आप airport authority of India में service करते हैं, अभी, अभी किदे सेलरी ले लोंगा, तो मैंने कहा क्यों मिल रही सेलरी, ये इसलिए मिल रही है कि ये government of India का system चलता है, यहां मेरे बाबा सा का बनाया हुआ, नियम काइदा चलता है, यहां जोब secure है, wages अच्छे है, एजपोज profit मिलता है, और वही आपकी qualification से भी बड़ा, MBA HR, MBA Finance, VTAC, VTAC, जितनी भी qualities होती है, GMR में जाके अपने बच्चे को या छोटे भाई गो जोईन कर पिया हो, तो पूछो ना, मुश्किल से 25 30,000 रुपे देते हैं, job secure नहीं है, wages मैनत के इसाफ से नहीं मिलते हैं, जो काम करते हैं, जितनी परतिभाए हैं सुबह से लेके साम तक सारी परतिभाओं के मताबिक सारा काम ले लिया जादा है, फिर भी बनते को यह नहीं पता कि कितने दिन रहेगा private sector में, तो हमारा एक है वो 27 परसेंट वाले जो आज पंडित बरामन की लैन में लगे बैटे हैं, उनको आज तो बाबा साहिब के सामने एक मुंबत नहीं चला सकते, लानत है, और वो किसको ने बनाया, वो तो बाबा साहिब ने बनाया, हमसे भी ज़्यादा जिन लोगों को दिया, जिस community को दिया उस community नहीं, मतलब हम, मतलब वो इतना इतना भूल गए हैं, लेकिन ये फाइदार इजरेवेशन इन प्राइवेश सेक्टर हम सब का है, हमारे बच्चे भी जाएंगे, 22 परसेंट है, तो 22 परसेंट में जो अगर बैनिफिट के हिसाब से जो मिल रहा है, जो स्क्योर है, मान सब्सक्राइब का हो जाएगा, तो 80 आदमी आपके भी तो खपेंगे बाई, और हमारे तो साइड़ बीस भी ना जाए प्राइवेट में, क्योंकि वो अंडरग्रांड वेरिफिकेशन कर ली जाएगी, चाहिए कितना ही टैलेंटिट बस्ता है, तार्गेट ये है, कि आदी सिच्वेशन में पोचाना है, आदिकाल की पोजिशन में, पहले गली मौले में कास्ट के नाम पे पिटाए कर दी जाती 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 लेकिन आज जाती नहीं करते हैं, आज दिमाग से खतम करने का प्लान चल रहा है, या तो जाग जाएगे, नहीं तो अगली पीडी के कि जो पड़े लिखे लोग हैं, उनके उपर ज्यादा दाइत हो हैं कि वो समाज मेरे मिशन को आगे पोचाएं, जिस बाएक को, जिस समाज को, जिसको नहीं मिला, उस तक पोचाना भी तो हमारा ये दाइत हो ना, अगर एक सरदार को पूछेंगे, तो सरदार मुठी बंद करके दान दे लेता है, गुप दान, पर्ची नहीं लेता है, तो हम ये चाहते हैं कि दान ना दो, लेकिन जो आपके पास है, नियर एंडियर, समाज है, गली में, मौले में, ओफिस में, उसका कुछ तो गुप दान कीजिए नहीं, और उठना पड़ेगा, अगर कोई साथी ये सोचता हो कि पता नहीं चलता है, SCST का ओफिसर का, या करमचारी का, सब को पता है, आपके खिलाफ क्या-क्या कानिया होनी है, जैसे आप पर्मोशन लेवल पे जाएंगे, डिसिप्रिली केस कर देंगे, विजलेंस कर देंगे, मेंटली टेंशन देंगे, प्रेशान होता जाएगा, आधा भागल हो जाएगा, तो ये प्लान है, तो इसलिए समाज के साथ हमें संकित होना, मेरा ये कहना है कि, डॉक्टर उद्धित राजी, मैं आपको कहा दू कि, ना मेरे, अगर हम वैसी बात करें, ना स्टेट से, ना बासा से, ना सबकास से, ना कहीं और बात स शिरफ जब से मैं मिला, तो मैंने ये देखा कि, डॉक्टर साब के अंदर, मैं बहुत सारे नेता हूं के पास, जैसे जैसे हमारे सीनियर हैं, या दूसरे सीनियर हैं, उनके साथ जाता रांग, फॉन नहीं करते हैं लोग, नेता भी, रख दीजी, रख दीजी, कोई बाद फॉन नहीं करते हैं, लेकिन डॉक्टर उदितराज जी, ब्यूरोक्रेट हैं, ओफिसर हैं, उन्होंने भाई, अपने समाज के लिए नोकरी छोड़ा है, गरीब परिवार का बच्चा मुस्किल से सीविल सर्विसेज करके, असिस्टेंट कमिसनर बना, और समाज बाबा साह कि उन्होंने पॉलिटिकल बिजनिस सुन करना है, उनका क्या है, कुछ भी नहीं है, अभी वो MP है, मैडम एडिसल सेक्रेटरी लेवल है, प्रिंसिपल इंकम टेक्स कमिसनर है, दो बच्चे हैं, लगबग सेटल हैं, तो वो कर रहे हैं, तो साहिद हमारे लिए तो कर रहे है हमारी सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, समाज की, सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि अगर मैं आवाज उठा रहा हूँ, आप आवाज उठा रहें, तो सबसे पहले उनको यह लालत, यह गलत फहमी होती है, यह कुछ न कुछ अपना फाइदा उठाने के लिए कर रहा है, और वो वो आदमी जो active होता है वो देरे-देरे suppress हो जाता है वो दब जाता है वो फिर वो अपने बीबी वच्चों में उधर लेने हो जाता है तो मेरा यह कहना है कि सबसे पहले तो भायचारे को maintain करें ओफिस में एक दूसरे की इज़त करें जो senior है seniors की जो छोटे हैं अपने छोटे की और एक संग्ठर को मजबूत करके और एक सिस्टम को तयार कर लो आप लोग और हम सब भी लगे हैं और जितने भी आपके रिष्टेदार हैं जानकार हैं उनको राम लीला मैदान में ओफिस ट मैं तो अगर अब की बार चूंग गया आपी दिक बहुत होनी है सरकार कोई हीजा था कोई कोई भी सरकार नहीं अठाने जारी है लेकर अताएंगे हाई कोट अताएंगे स्प्रिम कोट अताएंगे हमारे दिक्कत जाएंगे नेता जी पास पर Gente knobs कर रहे हो आम हम क्या क्रेव हम तो कुछ शक्रिश कर ना मैरिक सकते ना शुर॑ क्या दिक्कत है तो नायवलाय से सारी चीजी हट रहे हैं देखी रहें कोई भी जो भी रिजर्वेशन इन प्रमोशन रिजर्वेशन ओन मेरिट कंसेप्ट और जितना भी कैच अप रूल ऐसा भी रूल कर दिया है कि यूप्टे में जो आदमी हमारे से अपने प्रमोशन स्ट किसीनड पर दोरान गारा वाशन होने जा रहा है कि हमारे सोने से मारे नास आठने से कि जो आदमी जिनके पास पैसी से साउंड, जमीन, जायदाग और हर तरह से बिजनिस से अच्छे, उनके पास तो होगा आरक्षन, और जो हमारे लोग जो नेडी परसन है, उनके पास आरक्षन नहीं होगा, ये हमारी कलती है, क्योंकि आप ये जात आरक्षन हर्याना का देख ल हम लेना चार्ते हैं, हम उनके शिखना चार्ते हैं, तो प्सावागे स्टूर्ण